आज पतना में आल इंडिया डेमोक्रेटिक स्टूडेंट और गनाईजेशन के द्वारा बिरोध परदर्शन की आजा रहा आप देख सकते हैं पतना कॉलेज के समख यह जो AI-DSO के जो करज करता है वो बिरोध परदर्शन कर रहे हैं और क्या कुछ इनका बिरोध और क्या कुछ इनकी मांग है इनसे बात करते हैं आज हम लोग AI-DSO चात्र संगठन की तरब से पूरे देश भर में प्रतिवाद कर रहे हैं अभी हाली में केरल में पसुची किस्ता विश्व विद्याले में एक स्टूडेंट के साथ अचानक मौत हुई उसके साथ रहेंगी की घटना की गई तमाम तरह कि पूरे देश भर कि जो केरल में स्टूडेंट साथ जो घटना घटी है उसके दोसियों को कड़ी से कड़ी सजा दे जाए और कैमपस में पठन-पठन का माहौल कायम किया जाए तमाम लड़कियों के साथ जो शुरक्च्छा है उसको सुरक्चित किया जाए हमें ही मांग करते हैं आज जो देख रहे हैं तमाम केंद्र सरकार और राज सरकार कि जो अकेडमिक माहौल को लगातार सिक्छा की रीड को तोड़ी जा रही है जो आज से 10 साल पहले 20 साल पहले जो पटना विस्विद्यालाई की जो आज का महौल और उसके महौल में बहुत सारा यह आपको मिलेगा कि छात्र का लगातार जो अकेडमिक महौल को रौनता जा रहा है जो छात्र को पठन पाठन का महौल को बरकरार रखना चाहिए लेकिन उसको दबाया जाता है आज देख रहे हैं कि केरल की जो पसूची के सब विस्विद्यालाई का मामला है वहाँ पे एक छात्र का जो परहाई के लिए आये था लेकिन उसको एक दूसरे संगठन के द्वारा उसका राइगिंग किया गया राइगिंग का टोचर इतना हुआ कि उसको मारते मारते उस सिति एकेडमिक महौल बत्तर हो चुका है इसी के लिए हम एडिया सो आज प्रतिवाद दिवस निकाले हैं देखिए इस तरह से बढ़ रहा है अत्याचार चात्रों पर हत्या हो रहा है ब्लतकार हो रहा है चात्राओं पर इस तरह से बढ़ रहा है और हम लोग लगतार खात्रों पर छत्राओं पर हत्याएं होती है तो हम सरकार से मांग करते हैं कि उनको सुरच्छा की गरांटी करें और रैगिंग हो रहा है इसको यह नहीं हो और उस तरह उस तरीके से स्टुडेंट को सिक्षा दी जाए जो स्टुडेंट है उन लोग को इस तरह सिक्षा दी ज कि अभी कॉलेज विश्विध्याले के अंदर में जो मुल्य आधारित राजनीती होनी चाहिए, हर student organization को अपनी बात रखने का मौका होना चाहिए, यानि स्वास्थ लोकतांत्रिक महाल होना चाहिए, ये नहीं है, जिसका नतीजा है कि आए दिन इस तरह की घटनाएं घट रह ही है, अभी हम लोग केरला में जो माने भेटनारी कॉलेज और एनिमल साइन्स इन्वर्सिटी है, उसमें जिस तरीके के घटना हुई, कि एक छात्र जो कॉलेज में यूनियन में चुनाओ नहीं लड़ा, तो उसको ले करके वहां के एक छात्र संगठन ने उन पर दबाब बनाया उनके साथ जाधिती की और अंत्ता वो मने उसकी मौत रहस्में धंग से हुई है, तो इस तरह की जो घटना है, ये कोई एक घटना नहीं है किसी केमपस की, हम लोग देख रहा है कि कुछी दिन पहले IIT-BHU में एक लड़की के साथ किस तरीके से जाधिती की गई, उनके साथ छेडखानी की गई, यहाँ जाधवपुर इनवर्सिटी में हाल के दिनों में ही एक स्वापन दीप नाम का लड़का ओ सूसाइट करने को विवस हुआ, तो इस तरीके की जो घटनाए लगातार घट रही है, ये निंदनिये हैं, इसका हम विरोध करते हैं, और स इस तरह की घटना पर रोक लगनी चाहिए. इस तरीके की घटनाए लगातार घटनाए लिए इसका जिम्यवार कौन है, यहां कि शिच्छा बिवस्था, आसवास्त बिस्वित नामाहूल, ये सब बिल्कुल जिम्मेदार है इन सब चीजों के लिए, और यह हम लोग आज इसको सोक की तरह मना रहे है इस्टुडेंट का क्योंकि यह अक्सर इन्वर्सिटीज में देखा जा रहा है आग कल बियाचियू में हुआ आज कारला में हो रहा है कल कहीं और आए दिने सुनने को मिल रहा है लेकिन इस तरीके के घटना पर मतलब कि सरकारी को साथ ऋरो रोक लगाना चाही है यह पर भारत सरकार को इसके जिम्मेधारी लेना चाही कि स्टूडेंट कैमपस में हैं विद्धाले में हैं इसके लिए हाज हम संकल्प लेते हैं कि हम लोग आंदोलन करेंगे और सरकार को हमारी बात माननी पड़ेगी तो जैसा कि आपने सुना कि ये संकल्प दिवस के रूप में ये मनाया जा रहा है कि जो भी घटनाय घट रही है पुड़े विस्वविद्याले में इसके जिमेवार विस्वविद्याले परसासन और सरकार है ये आइडियोस ने मांग की है कि जिस तरह से केरला में एक छात्र की हत्या की गई उस हत्या की उचस्तरिये जांच हो और जो भी दोसी हो उन पर सक्त से सक्त कारवाई की जाए दर्सनीच के लिए ग्यानेंदर की रिपोर्ट